हाय एवरीवन, आप सबका बहुत बहुत स्वागत है आपके प्यारे से यूट्यूब चैनल पर। आशा है कि आप सब एकदम अच्छे होंगे। बच्चा, आप रेलवे की आरपीएफ और एसआई, ठीक है, रेलवे की आरपीएफ और एसआई की भर्ती के बारे में सुना होगा, ठीक है। 4000 प्लस और 450 प्लस आपकी दोनों के अंदर वैकेंसी है, ठीक है। अब ये वैकेंसी आपकी जिसकी लास्ट डेट जो है ये थोड़ा सा बताना ज़रूरी है, ये 14 मई से पहले पहले आप सबको फॉर्म फिल करना है। और स्पेशली अब आपके साथ एक और खुशखबरी ऐड ये हो गई है कि रेलवे की तरफ से एक जवाब आया है इसके लिए, ठीक है। जवाब क्या आया है, ठीक है, उन्होंने बोला है कि अगर बाय चांस, आपको पता है ना बच्चा कि कुछ सीट्स आपकी होती हैं जो आपके एक्स सर्विसमैन होते हैं उनके लिए, कि अगर बाय चांस इस वैकेंसी में वो नहीं मिले या महिला अभ्यर्थी आपकी कम रही तो भी उन सीट्स को छोड़ा नहीं जाएगा। जितने पद इन्होंने दिए हैं उन पदों पर एक भी खाली पद नहीं रखा जाएगा। बाय चांस अगर आपको ये नहीं मिले, ठीक है, कि किसी भूतपूर्व सैनिक ने फॉर्म फिल नहीं किया, महिला अभ्यर्थी आपकी कम रह गई, वो आपकी सीट्स खाली रह गई, तो उन पर आपका मेल कैंडिडेट्स जो है वो एलिजिबल होंगे। ये आपका रेलवे की तरफ से बयान आया है, ठीक है। तो आरपीएफ बच्चा जिसका सिलेबस या फिर कहिए एग्जाम पैटर्न बहुत ईजी है, आपको बस मैथ्स में अर्थमेटिक आना है, ठीक है, रीजनिंग आपकी 35 नंबर और 35 क्वेश्चंस आने हैं, 1/3 आपकी नेगेटिव मार्किंग रहती है और आपका 50 नंबर की जीके, जिसकी तैयारी डेली सुबह 10 बजे आपकी विमेनिया यूट्यूब चैनल पर होती है, ठीक है, विमेनिया यूट्यूब चैनल पर बच्चा बड़े और बिल्कुल टॉपिक वाइज शानदार तरीके से। अब देखो रेलवे ने क्या कहा है, आरपीएफ भर्ती 4660 पर, जिसमें RPF CONSTABLE जिसमें 10th पास चाहिए होती है और एसआई जिसमें आपको ग्रेजुएशन होना जरूरी है। इन्होंने बोला है कि आपका रेलवे प्रोटेक्शन फोर्स में एसआई और कांस्टेबल भर्ती परीक्षा 2024 में यदि पूर्व सैनिक और महिला अभ्यर्थी नहीं मिले तो रेलवे भर्ती बोर्ड संबंधित श्रेणी के पुरुषों से रिक्त पदों को भरेगा। कोई भी पद आपका खाली नहीं छोड़ा जाएगा। ये एक अच्छा पहल है बच्चा, ठीक है। अभ्यर्थियों का चयन आपका कंप्यूटर आधारित परीक्षा जो मैंने अभी बोला है, उसके बाद बच्चा पेट और पीएमटी दोनों होंगे, यानी कि पीईटी और शारीरिक माप आपका पीएमटी होगा, ठीक है। उसके बाद आपका रेलवे में लंबे समय के बाद आरपीएफ के 4660 पदों पर 19 में आई थी बच्चा लास्ट है, भर्ती निकाली गई है। बोर्ड ने तय कर दिया है यदि किसी कारणवश महिला या पूर्व सैनिक नहीं मिल पाते हैं तो उनके पद को खाली नहीं रखा जाएगा, उन्हें मेल कैंडिडेट, क्योंकि आज के टाइम पे बच्चा बेरोजगारी कहते हैं ना कि अपनी चरम सीमा पर है, बहुत ज़्यादा बेरोजगारी है और ये बेरोजगारी हमारे भारत के शिक्षित वर्ग में है, ठीक है, जो ऑलरेडी पढ़े लिखे हैं, 12th कर रखी है, ग्रेजुएट है, उनके पास, और शायद ये देखते हुए ही ये फैसला आपका लिया गया होगा। आरआरबी सबसे पहले कंप्यूटर आधारित टेस्ट करेगा। सीबीटी के प्रदर्शन के आधार पर पुरुष, महिला और जो भूतपूर्व सैनिक एक्स सर्विसमैन है बच्चा, उनकी भर्तियों की संख्या के 10 गुना को वो फिर आपका कहाँ लेकर जाएगा, आपका पेट के टेस्ट में, ठीक है, जिसमें आपकी रनिंग वगैरह होगी बच्चा और आपकी मेजरमेंट हाइट वगैरह देखी जाती है, चेस्ट वगैरह देखी जाती है, और फिर आपका डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन होता है। उम्मीदवारों की शॉर्ट लिस्ट किया जाएगा। उसके बाद आरआरबी के जो चेयरमैन है उनके अनुसार भूतपूर्व सैनिकों को पीईटी से छूट दी जाएगी। जो आपके एक्स सर्विसमैन है उनका पेट टेस्ट बच्चा नहीं होगा, ठीक है। उसके अलावा पूर्व सैनिकों को केवल पीएमटी देना होगा। यदि शॉर्ट लिस्ट उम्मीदवार में से अपेक्षित संख्या के अनुसार पीईटी और पीएमटी में अर्हता प्राप्त नहीं कर पाए तो आपका वो पुरुष और महिलाएं या पूर्व सैनिकों में से किसी भी संवर्ग या समूह में कमी रही तो 10 गुना की सीमा तक, ठीक है, जो आपके जाने वाले थे 10 गुना तक की सीमा तक अतिरिक्त उम्मीदवारों को सीबीटी में उनकी योग्यता के अनुसार पीईटी और पीएमटी के दूसरे दौर में पीईटी और पीएमटी के लिए बुलाया जाएगा। पीईटी और पीएमटी के लिए अधिकतम आपके 2 राउंड होंगे। इस भर्ती में बने रहने के लिए शारीरिक दक्षता, जो मैंने आपको पूरा का पूरा सेशन करवा रखा है, कितनी आपकी रनिंग होती है, किस हिसाब की आपकी हाइट होती है अलग अलग कैटेगरीज में। दक्षता परीक्षा जो है वो आपका उत्तीर्ण करना होगा और यह सामान्यतः योग्यता होगी। इसका कोई अंक, ये क्वालिफाइंग है, ये आपका कोई नंबर वंबर नहीं जुड़ेगा, नंबर केवल आपके वहां से जुड़ने वाले हैं बच्चा, ठीक है। लेकिन पुरुष के लिए आपको पता है 1600 मीटर आपको 5 मिनट 45 सेकंड में पूरी करनी है और इसमें जो हाई लॉन्ग जंप है वो 14 आपका फीट का है और हाई जंप जो है वो आपका 4 फीट का है। महिला कांस्टेबल के लिए 800 मीटर की दौड़ है 3 मिनट 40 सेकंड में, ये जो आपको पूरी करनी होगी। इसमें पूरा डिटेल सेशन बच्चा आपको दिया हुआ है जब ये आपका नोटिफिकेशन रिलीज हुआ था, यानी कि 15 अप्रैल से फॉर्म फिल होने आपके शुरू हो गए थे। 14 मई तक फॉर्म भरे जाएंगे एंड जनरली बच्चा सबको फॉर्म फिल करना है क्योंकि बहुत टाइम के बाद वैकेंसी आई है, वैकेंसी कम आई है। जितनी जान लगा दोगे आपके लिए बहुत अच्छा होगा क्योंकि रेलवे की जॉब अपने आप में बहुत ज़्यादा शानदार होती है और आपको करना कुछ नहीं है। मैथ में एडवांस तो बिल्कुल छोड़ ही दो, ठीक है, अर्थमेटिक खाली आना है, रीजनिंग जो बहुत ईजी होती है वो आनी है और आपके बच्चा जीके के 50 क्वेश्चन आने हैं। और हाँ, आपकी रेलवे की तैयारी जो है विमेनिया यूट्यूब चैनल पर कराई जा रही है। सुबह 10 बजे आपका जीके का टॉपिक वाइज जो है सिलसिलेवार हम चल रहे हैं, आप वहां पर भी ज्वाइन कर सकते हो। हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर करना बच्चा, क्योंकि यहाँ पर भी आपकी रेलवे से रिलेटेड इंफॉर्मेशन दी जाती है। Thank you so much everyone, take care and bye bye. बस यही न्यूज़ थी कि मेल कैंडिडेट के लिए एक थोड़ी सी सुविधा है कि अगर बाय चांस एक्स सर्विसमैन या महिला अभ्यर्थी आपके कम रहते हैं, उनकी सीट्स बच जाती है, तो मेल कैंडिडेट को वहां पर आपका फिल किया जाएगा। चलिए, take care everyone, please subscribe the channel.